नमस्कार, India News के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ अनन्या बेदी। अयोध्या के लोगों के लिए इस बार की दिवाली खास होने वाली है। खास इसलिए होने वाली है क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिवाली से ठीक एक दिन पहले 23 अक्टूबर को अयोध्या जाने वाले हैं। सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हनुमानगढ़ी में दर्शन करेंगे और राज्याभिषेक में शामिल होंगे और साथ ही सरयू तट पर आरती में भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल होंगे। लेकिन इन सब के बीच सबसे खास कार्यक्रम जो लगभग काफ़ी सालों से किया जाता रहा है और अपने आप में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाता जा रहा है ये कार्यक्रम, वो है दीपोत्सव का कार्यक्रम जो उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से किया जाता रहा है। पिछले साल की बात करें तो लगभग 9 लाख दिए जो थे वो जलाए गए थे सरयू तट पर और आपको बता दें कि 9 लाख दिए जलाकर रिकॉर्ड बनाया गया था, वर्ल्ड रिकॉर्ड था ये। और इस बार जो उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से तैयारियां हैं वो लगभग सत्रह लाख दिए जलाने की हैं। और इसको लेकर आपको बता दें कि जो तैयारियां हैं वो ये कहा जा रहा है कि धीरे-धीरे से तैयारियां पूरी की जा रही हैं। बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स जो हैं, वॉलंटियर्स हैं, वो इसमें हिस्सा लेते हैं और बड़ी संख्या में जिम्मेदारी दी जाती है अलग-अलग लोगों को, अलग-अलग संस्था के लोगों को कि इतने इतने दिए उन्हें अरेंज करके लाने हैं और यहाँ यहाँ उस तरह से व्यवस्थाएं होनी है। बहुत खूबसूरत ये पूरा कार्यक्रम होता है। आपने देखा होगा हर साल वो तस्वीरें भी सामने आती रही हैं जब अपने आप में बहुत ख़ास होता है। सरयू तट का जो नज़ारा होता है वो अपने आप में देखने लायक होता है। इस बार भी आपको बता दें कि जो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय है उसके स्टूडेंट्स को ये जिम्मेदारी दी गई है कि कैसे कैसे दियों को अरेंज करना है। वॉलंटियर्स हैं तमाम जिनको ये जिम्मेदारी दी गई है कि कहाँ कहाँ दिए कैसे कैसे लगाए जाएंगे। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगर इस कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं तो जाहिर सी बात है अयोध्या के अयोध्या के जो लोग हैं, अयोध्या के जो वासी हैं, उनके लिए इससे अच्छी खबर क्या हो सकती है। और जो राम मंदिर का निर्माण कार्य है वो भी धीरे धीरे से तेज़ गति से चल रहा है। और इसके साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले ऐसे प्रधानमंत्री हो जाएंगे जो अयोध्या दो बार गए हुए हैं। यानी कि एक आपको याद होगा जब राम मंदिर के शिलान्यास का जो कार्यक्रम था उसमें पीएम पहुंचे थे और अब जब 23 अक्टूबर को पहुंचेंगे तो अपने आप में इस बार का जो दीपोत्सव है अयोध्या के लिए वो बहुत खास होने वाला है।